Hello viewers, आज हम करेंगे how to draw root three on the number line. तो number line में root 3 किस तरह ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहले हम एक स्ट्रेट लाइन टानेंगे, ये कोई भी मेज़र का आप ले सकते हैं। मैं एक स्ट्रेट लाइन टान लेता हूँ और इसको मैं ये दो दो centimetre is equal to one unit करके मैं इसको डिवाइड कर लिया। ये दो centimetre is equal to one unit. तो इस पॉइंट को मैं लिया ओ और इस पॉइंट के लिया ए। पॉइंट ए पर सेट स्क्वायर की सहायता से, सेट स्क्वायर की सहायता से एक हम परपेंडिकुलर बना लेंगे, एक लाइन टान लेंगे। देखिए सेट स्क्वायर इसको बेस इस तरह रखना है और एक लाइन यहाँ पे हम टान लिए, एक लाइन टान लिए और ओ ए के मदद, ओ एक कॉम्पास की मदद से ओ ए का जो मेज़र है, देखिए ओ ए का ये जितने इसका जो मेज़र है उसी मेज़र का हम यहाँ पे एक लाइन टान लेंगे। तो ये था मेरा वन यूनिट, ये भी है मेरा वन यूनिट, मैं लिख लेता हूँ वन यूनिट, ये वन यूनिट, ये वन यूनिट। इसका नाम देता हूँ इस पॉइंट का बी, इस पॉइंट का बी। तो ओ बी, ओ बी का वैल्यू क्या होगा? तो ए ओ बी अगर मैं लाइन टानूँ, इसको ज्वाइन करूँ पॉइंट ओ और बी, तो देखिए ये ओ ए बी हाइपोटेनिस होगा, हाइपोटेनिस होगा यानी कर्ण। तो ओ बी का वैल्यू होता है, हाइपोटेनिस का फॉर्मूला होता है perpendicular square plus base square. तो परपेंडिकुलर क्या था, A B, A B square यानी perpendicular square A B plus base square, base क्या है O A, O A square, perpendicular square plus base square का होल रूट। ये है वो मेरा हाइपोटेन, हाइपोटेनिस का फॉर्मूला यानी कर्ण का फॉर्मूला। तो ए बी का वैल्यू कितना है, यहाँ पे वन यूनिट है, यहाँ वन बैठा दीजिए, वन स्क्वायर। ओ ए का वैल्यू कितना है, वन है, तो वन बैठा दीजिए, होल रूट, होल रूट था कि दोनों का वैल्यू मेरा वन वन है। तो one square is equal to one, one square is equal to one, तो वन प्लस वन का whole root is equal to one plus one equal to two root two. तो ओ बी का वैल्यू मेरा कितना आया, रूट टू, ये रूट टू आ गया। फिर पॉइंट बी पर ये कर्ण के सहायता से ये कर्ण इस, इसके नीचे बैठाना है, इसका बेस ठीक, इसका टच होना चाहिए हल्का सा, और इस पॉइंट पे हमको एक परपेंडिकुलर टान लेना है।
ठीक है, इस पॉइंट पे एक परपेंडिकुलर टान लिए। फिर कंपास के मदद से हमने जो मेज़र लिया था ओ ए का, देखिए ओ ए का जो मेज़र है यानी वन यूनिट, वही मेज़र ये पॉइंट बी के पे रखकर, पॉइंट बी बी पे रखकर हम वन यूनिट टान लिए, ये वन यूनिट। तो ये वन यूनिट, इसका पॉइंट हम ले लेते हैं सी। सी अगर ओ सी हम ज्वाइन करें, ओ और सी अगर ज्वाइन करें तो कर लेते हैं ओ सी ज्वाइन, ये डॉट डॉट दे दिए। तो ओ सी का वैल्यू कितना है, तो ओ सी देखिए, ओ सी भी देखिए यहाँ पे ये हाइपोटेनिस हुआ, तो हाइपोटेनिस का फॉर्मूला हम बताए थे क्या होता है, perpendicular square plus base square. तो इस ट्रायंगल में ओ बी सी में यहाँ पे परपेंडिकुलर है B C, B C square plus base square O B, O B base है, ओ बी स्क्वायर का होल रूट। तो बी सी, बी सी का वैल्यू कितना है, यहाँ पर बी सी वैल्यू है वन यूनिट, वन लिख दीजिए यहाँ पर, प्लस ओ बी का वैल्यू कितना है, ओ बी रूट टू, हमने रूट टू निकाला था, ओ बी देखिए यहाँ पे रूट टू है, तो प्लस रूट टू का होल स्क्वायर, यहाँ पे स्क्वायर था का होल रूट, ये रूट यहाँ पे आ जाएगा। तो कितना होगा, is equal to one square is equal to one. अब देखिए रूट के ऊपर अगर स्क्वायर होने से रूट और स्क्वायर कैंसिल हो जाता है, यानी हट जाता है, तो रूट के ऊपर स्क्वायर होने से ये रूट हट जाता है, तो क्या हो गया टू, तो का whole root one plus two, a two का होल रूट था, होल रूट दे दिए, तो one plus two is equal to three, that is equal to root three. तो ओ सी का वैल्यू कितना आया, O C is equal to root three, ये ओ सी का वैल्यू मेरा आ गया कितना, रूट थ्री, यहाँ से यहाँ इसका वैल्यू है रूट थ्री। तो रूट थ्री को हमको number line में बैठाने के लिए ये ओ से, ओ से और सी तक का मेज़र हमको करना है, ओ से सी तक का मेज़र। तो देखिए ये ओ से सी ये आ रहा है, थोड़ा सा मैं और बढ़ा लेता हूँ, देखिए परफेक्ट आया ओ से सी तक का। तो ये रूट थ्री वैल्यू है, इसका वैल्यू रूट थ्री है। इसको number line बनाने के लिए हमको यहाँ पर एक मार्क करना पड़ेगा इस तरह। तो ये हुआ मेरा रूट थ्री ओ से लेके, यानी इसको हम इस पॉइंट का जीरो दें, इसको अगर जीरो दें तो जीरो से यहाँ पे इसका वैल्यू है मेरा रूट थ्री।
ये है root 3। तो ओ, इस, इसका नाम अगर दे दें हम डी, इस पॉइंट का नाम अगर हम दे दें डी, तो ओ डी मैं यहाँ पे, यहाँ पे लिख देता हूँ O D is equal to root 3। तो यहाँ से इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक मेरा वैल्यू होगा root 3। ये यहाँ से जो है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये मेरा root 3। तो आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक काम और कर सकते हैं, इसको आप दिखा सकते हैं, ये मेज़र लेकर, ओसी मेज़र लेकर, ये डॉट डॉट के माध्यम से आप दिखा सकते हैं कि यहाँ पर ये हमने root 3 ये मेज़र टाना, एक, एक आप एक आर्क यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आप इस तरह भी टान लेंगे तो भी ये चलेगा। Thank you for watching my video.